नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ganeshaastrohelp में। मैं हूं डॉक्टर दिलीप और बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका इस विशेष प्रोग्राम में। ये प्रोग्राम है राहु के और केतु के महापरिवर्तन के बारे में। ये बहुत ही विशेष प्रोग्राम है क्योंकि जितने भी गोचर हैं, अब शुक्र का गोचर, सूर्य का गोचर, बुध का गोचर, मंगल का गोचर, ये सब होता रहता है, चलते रहते हैं। पर दो गोचर बड़े महत्वपूर्ण हैं। जैसे देवों में देव महादेव, वैसे ही महापरिवर्तन कहा गया है इसे। शनि का परिवर्तन और राहु का परिवर्तन बहुत महत्वपूर्ण है। तो शनि तो फिलहाल है ही मकर में, तो हमारा जो फोकस है आज राहु केतु के महापरिवर्तन पर। राहु केतु चंद्रमा से या लग्न से तीसरे, छठे, दसवें, ग्यारहवें में जब होते हैं तो शुभ फल देते हैं। ऐसा फल दीपिका कहती है, ऐसा जातक पारिजात कहता है, ऐसा हमारे सब क्लासिक ग्रंथ कहते हैं और सही कहते हैं। एक्चुअली राहु केतु जिस भी घर से तीसरे, छठे, दसवें और ग्यारह में होते हैं उसका फल देते हैं, उसका शुभ फल देते हैं। तो लग्न से अगर इस भाव में होंगे तो लग्न सबसे इंपॉर्टेंट है। चंद्रमा से अगर इन भावों में होंगे तो चंद्रमा सबसे महत्वपूर्ण है, इसीलिए इसको शुभ कहा गया। पर, पर इसका अर्थ ये बिल्कुल नहीं है कि दूसरे घरों में हैं तो सब कुछ भैया विनाश है या सब कुछ खराब करेंगे। अब तो भैया राहु बारह में, में चल रहे हैं, अब तो अष्टम में चल रहे हैं, तो अब तो कुछ होना नहीं है, ऐसा नहीं है। फिर भी वो जिन घरों से तीसरे, छठे, दसवें, ग्यारहवें में हैं तो उसका शुभ फल मिलेगा, तो डरने की कोई बात नहीं है। क्या क्या शुभ फल मिलेगा और क्या सावधानियां बरतनी और क्या शक्तिशाली जादुई उपाय हैं, मतलब जो सबसे महत्वपूर्ण उपाय हैं जो किए जा सकते हैं और जिससे लोगों को फायदा होता है, उनके बारे में हम बात करेंगे। और इससे पहले कि हम इस पे आए, थोड़ा सा राहु केतु के बारे में बात की जाए, क्योंकि जिसकी जिसके परिवर्तन के बारे में बात हो रही है उसके बारे में थोड़ी सी तो भूमिका, उसका थोड़ा सा तो हमें एक आइडिया होना चाहिए। जिन्हें है उनके लिए बहुत अच्छा है, जिनको नहीं है उनको अच्छा लगेगा। तो राहु केतु की जो कहानी है वो शुरुआत होती है समुद्र मंथन से। जब समुद्र मंथन था जिसमें देवता और असुर दोनों साथ में थे, सभी ने मिलकर समुद्र का मंथन किया था। तो जब उसमें से अमृत निकला था, ये सिंबॉलिकल कहानी है, इसके कई कई मतलब है, हम अपना राहु केतु के को फोकस में रखकर इसका मतलब बता रहे हैं।
तो जब अमृत निकलता है तो राक्षस लोग उस पर अतिक्रमण, अधिकार, कुछ भी कहें, <coughs> राक्षस लोग छीन लेते हैं, कहें आप, देवता कमजोर पड़ते हैं, वो नहीं छीन पाते हैं, राक्षस लोग उसको लेकर निकल जाते हैं। तो फिर देवता लोग भगवान विष्णु की शरण में जाते हैं, कहते हैं प्रभु बचाओ, प्रभु बचाओ, ये तो राक्षस लोग सब अमृत पी जाएंगे, हम तो ऐसे ही रह जाएंगे। <coughs> तो विष्णु भगवान अंतर्यामी ईश्वर कहते हैं भाई कुछ तो करना पड़ेगा। तो वो मोहिनी रूप धारण करते हैं। मोहिनी रूप नाम से ही पता लगा, मोहिनी, मन को मोह लेने वाली मोहिनी, बहुत ही खूबसूरत, इसके बोलने का अंदाज बहुत ही कह सकते हैं प्रिय हो, जिसकी चाल बहुत ही अच्छी हो, जो देखने में बहुत खूबसूरत हो, मतलब बहुत ही मनमोहक रूप धारण करते हैं भगवान श्री विष्णु। अब क्यों करते हैं? क्योंकि उन्हें पता होगा, क्योंकि इसी के कारण राक्षस लोग, तामसिक प्रवृत्ति वाले लोग काम के प्रति वशीभूत होते हैं, या ये एक तरीका होता है उनको अपने कंट्रोल में लाने का, जो भी है, इसीलिए तो उन्होंने धारण किया। यहाँ से भी एक क्लू मिलता है कि राहु केतु किस तरह से गलती कराते हैं। तो जब मोहिनी जाती हैं तो ये राक्षस लोग जो हैं, जो राहु केतु को एक तरह का सिंबोलिज्म है, उसकी बात में आ जाते हैं। वो कहते हैं कि ठीक है भाई, अब जैसे आप कहेंगे ऐसे ही करेंगे, दिन को कहोगे तो रात कहेंगे, वो वाली बात। पहले तो तैयार नहीं थे, पर जब मोहिनी ने कहा तो ठीक है, मान जाते हैं। पर मोहिनी क्या कहती हैं? कहती हैं कि भाई आप बैठ जाइए एक लाइन में असुर लोग, और हम एक तरफ बैठ जाएंगे, देवता लोग एक तरफ, असुर लोग एक तरफ। और मोहिनी कहती हैं कि मैं सभी को बांटूंगी। पर होता क्या है, मोहिनी शुरुआत में सिर्फ देवताओं को ही पिलाती हैं, एक को, दो को, तीन को, चार को, और राक्षसों की तरफ, असुरों की तरफ आती नहीं है अमृत को लेकर। तो वहां बैठे स्वरभानु, जो बहुत ही तेजस्वी, बुद्धिमान, शक्तिशाली थे, सोचते हैं कि अगर आज बैठे रहे तो बैठे ही रह जाएंगे, मूर्ख बनकर रह जाएंगे, किसी को ये अमृत मिलेगा नहीं। तो उनके दिमाग में विचार आता है, क्यों ना एक षड्यंत्र रचा जाए, क्यों ना एक प्लानिंग की जाए। अब षड्यंत्र कहें या प्लानिंग कहें, बात तो एक ही है। तो उन्होंने अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए नियम को तोड़ा। नियम को तोड़ा क्योंकि उनसे कहा गया था कि ऐसे ऐसे, उन्होंने कहा था हाँ भाई हम बैठेंगे, हम वेट करेंगे जब तक, पर उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने उस नियम को तोड़ा, उन्होंने एक प्लानिंग बनाई, एक योजना बनाई, एक षड्यंत्र रखा रचा, वो भी इतना शानदार, इतना बुद्धिमानी से कि सारे के सारे देवता उसके चक्कर में आ गए, कोई पहचान नहीं पाया। और जब पहचाना तो देर हो चुकी थी, तब तक राहु के कंठ से अमृत नीचे जा चुका था। इसी कारण जब मोहिनी विष्णु रूप में आई और सुदर्शन चक्र से भगवान विष्णु ने गर्दन को अलग किया धड़ से तो ऊपर वाला हिस्सा राहु और नीचे वाला हिस्सा केतु बन गया और उनको देवताओं में संज्ञा दी गई, नवग्रहों में संज्ञा दी गई। आज भी भगवान आ, भगवान क्या है, भगवान तो नहीं पर देवता माना गया और उनकी हम पूजा करते हैं। राहु देव की पूजा होती है। केतु देव मोक्ष के कारक हैं, जो कि सबसे बड़ी उपाधि है। कहते हैं मोक्ष तो देवताओं को भी हासिल नहीं है, इसलिए मनुष्य की इतनी भव्यता है, इतना कि वो मोक्ष का अधिकारी हो सकता है। तो राहु केतु जो है ये उनकी कहानी है। अब इस कहानी से आपको उनके गुण समझ में आ जाएंगे। देखिए, पहली बात तो स्वरभानु ने नियम तोड़ा, मर्यादा तोड़ी, तो राहु केतु मर्यादा तोड़ते हैं, रिश्ते नाते तोड़ते हैं। और दूसरा, उन्होंने एक योजना बनाई बहुत शानदार, तो बहुत तेज हैं, बहुत चालाक हैं, षड्यंत्र कहिए, योजना कहिए या जो भी कहिए, ऐसा कुछ कर सकते हैं कि सभी को धोखा इस तरह से दें, इस तरह से टोपी पहनाएं कि मतलब किसी को पता ही ना लगे। और बहुत ही डिप्लोमेटिक कह सकते हैं कि रुमाल में बांध के ऐसे जूते मारता है जिसका राहु अच्छा है कि आदमी को यही पता समझ में नहीं आता कि भाई ये तारीफ कर रहा है या बेइज्जती कर रहा है। और किसी को आ, कह सकते हैं कि बिना अपमान करे अपमान कर दे, बिना गिराए गिरा दे। पॉलिटिक्स वही होती है, सीधा कुछ ना करे। पॉलिटिशियन बहुत ही ज़्यादा राजनीतिज्ञ और बुद्धिमान और खतरों का खिलाड़ी। कितना बड़ा जीवन का खतरा लिया, वो पहले भी पता लग सकता था अमृत पीने से पहले, तो जान भी चली जाती और अमृत भी नहीं मिलता। पर राहु ने ऐसा नहीं किया, स्वरभानु ने ऐसा नहीं किया। उसे पता था कि अमृत ना पिया तो मरना है, क्योंकि अमर नहीं थे, और पी लिया तो बच ही जाएंगे। तो किसी भी केस में दोनों में ही <coughs> उसने रिस्क लेना अति उत्तम समझा। राहु की ये सोच, राहु केतु की ये सोच है कि भाई जहाज जो होता है, पानी का जो जहाज है, जैसे व्यक्ति को तुलनात्मक कह रहा हूं मैं, वो बंदरगाह पे खड़े होने के लिए नहीं है। हालांकि वो वहां पे सबसे सुरक्षित है, पर वो है किस लिए? तैरने के लिए। भले ही उसमें डूब जाए, भले ही उसमें बम विस्फोट हो जाए, भले ही उसमें मारा जाए, पर उसका जो जीवन है वो वहीं है। सिक्योरिटी के लिए आप अंदर नहीं बैठ सकते। तो दोनों की अपनी अप्रोच है, राहु की भी केतु की भी, पर दोनों की जो अप्रोच है बड़ी आक्रामक है, बड़ी ही विध्वंसकारी है, बड़ी शक्तिशाली है, पर डायरेक्शन अलग है। राहु की अप्रोच है आउटवर्ड, बाहर, भौतिकवादी, अचीवमेंट्स, सब कुछ चाहिए उसे, और उसकी भूख कभी शांत नहीं होती, क्योंकि उसके पास पेट नीचे वाला हिस्सा नहीं है, सिर्फ सर है, तो वो खाता रहता है, खाता रहता है, एक के बाद एक कामना कभी शांत नहीं होती, बढ़ती जाती है। भोग कभी शांत नहीं होते, बढ़ते जाते हैं। लालच कभी शांत नहीं होता, बढ़ता जाता है। पर इस प्रोसेस में एक के बाद एक, एक के बाद एक राहु को ये ज्ञान होता है कि भाई इसका कोई अंत नहीं है, इसका कोई अंत नहीं है। और राहु भी इन the end आपको स्पिरिचुअलिटी की तरफ ले जाते हैं। कई बार स्पिरिचुअलिटी का भूखे हो जाते हैं लोग, जैसे राहु नवम में आ गया और उस पर अच्छे ग्रहों की है तो धर्म के पिपासु, ज्ञान पिपासु। तो ऐसा नहीं है कि राहु हमेशा बुरे होते हैं, बहुत ही अच्छे ग्रह भी हैं। कुंडली जागरण, चक्र विज्ञान जो है, स्वाधिष्ठान चक्र, ये सब जो चक्र हैं हमारे, अनाहत चक्र, विशुद्धि चक्र, मूलाधार चक्र, ये सब जो चक्र हैं, तो उससे राहु केतु का बड़ा संबंध है, माता से संबंध है। राहु अच्छे हों तो लोग माता के बड़े भक्त होते हैं, राहु खराब हों तब भी माता की पूजा की जाती है। ओम दुम दुर्गाय नमः, माँ दुर्गा चालीसा पढ़ा जाता है, दुर्गा सप्तशती पढ़ी जाती है। ये वो शक्तिशाली जादुई उपायों में से एक है जो काम करता है। बन दुर्गा का पाठ कराया जाता है। बाकी वो छोटे मोटे जो उपाय हैं वो लौंग के, नमक के, नारियल के, वो भी कर सकते हैं, पर जो काम करता है वो उपाय बता रहा हूँ मैं। तो राहु ऐसे हैं। राहु भौतिकवादी हैं, नियमों के पालन नहीं करते, वैज्ञानिक हैं, शोध करता है, नई चीज़ ढूंढ के निकालते हैं, मानते नहीं हैं। कहते हैं ये जो नियम वियम है वो सिर्फ हैं, पर वो गलत भी हो सकते हैं। वो किसी भी चीज़ को, किसी नियम को, किसी मर्यादा को नहीं मानते हैं, उसको तोड़ के देखना चाहते हैं आगे क्या है, डर के आगे जीत है या कुछ भी कह लीजिए, पर वो नियम तोड़ना चाहते हैं ताकि आगे जा सकें। तो ये भी एक क्वालिटी भी है। अच्छा, यहाँ पे कुछ लोग ये समझ रहे होंगे बस सब नेगेटिव क्वालिटी, नेगेटिव नहीं है, बहुत अच्छी क्वालिटी है। आप इस तरह से सोचिए कि हाईजैक कर लिया है प्लेन और उसमें बहुत बच्चे हैं, स्त्रियां हैं, और वहाँ पर जो मतलब जो टेररिस्ट हैं वो कह रहे हैं कि भाई या तो हमको दूसरे टेररिस्ट को छोड़ो और इतने पैसे वगैरह कुछ भी, तब हम इन्हें छोड़ेंगे। तो एक व्यक्ति चाहिए जो उनसे ज़्यादा अच्छा प्लान बनाए, उसे षड्यंत्र कह लीजिए, प्लानिंग कह लीजिए, इतनी चालाकी से कुछ ऐसा करे कि उनको भी धोखा दे दे, क्योंकि वो सीधे सीधे तो आने वाले हैं नहीं। आपको क्या लगता है वो ऐसे बात मान लेंगे आपकी, हाँ जी हाँ जी हाँ जी, धोखा तो देना पड़ेगा आपको उन्हें। तो वो क्वालिटी है राहु को आप अच्छा या बुरा नहीं कह सकते, वो एक योग्यता देते हैं। आप उसका इस्तेमाल कैसे करेंगे, आप अच्छे डिटेक्टिव हो सकते हैं अपने देश के लिए, अपनी कंपनी के लिए, या फिर आप स्मगलर भी हो सकते हैं और कुछ ऐसा भी हो सकते हैं, हैकर हो सकते हैं जो नेगेटिव काम करे। तो दोनों ही जगह है, पर उसका यूज अलग तरह है। तो राहु को गलत ना समझें, बहुत ही अच्छे और शातिर बनाते हैं व्यक्ति को, बुद्धिमान बनाते हैं, इंटेलिजेंट बनाते हैं, और किसी चीज़ के लिए उसमें बड़ी तीव्र इच्छा देते हैं, टेम्पटेशन देते हैं। ये राहु की क्वालिटीज़ हैं। Out of the box thinking देते हैं, डिप्लोमेट बनाते हैं, बाहर ले जाते हैं, विदेश ले जाते हैं, विदेशियों से रिलेशन कराते हैं, विदेशी से शादी कराना, विदेशों में बिजनेस कराना, बाहर के लोगों से मिलना जुलना, दूसरे धर्मों में इंटरेस्ट लाना, ये सब राहु के कार्य हैं।
खतरों के खिलाड़ी, राहु खतरों का खिलाड़ी है। ऐसा नहीं है कि डर लग रहा है और कूद गए, नहीं, उसको मजा ही आता है। राहु को मजा ही तब आता है कि कुछ ऐसा किया जाए, रोमांच, डर की मूवी पसंद होती है ऐसे लोगों को, रिस्क लेना पसंद होता है। ये नॉर्मल जो लाइफ है कि भाई सुबह टेन टू सिक्स का जॉब और महीने के एंड में तनख्वाह मिल जाए, इसमें उसे मज़ा नहीं आता। और कुछ बड़ा करना चाहते हैं, इसलिए उनके जीवन में अप्स एंड डाउन भी आते हैं, क्योंकि आदमी रिस्क लेगा और कुछ बड़ा करना चाहेगा तो कभी गिरेगा भी, कभी उठेगा भी। जो घोड़े पे सवार होना चाहेगा वो गिरेगा तो ज़रूर, है ना, और जो गिरेगा वो ही सवार भी हो पाएगा, वो सीख भी पाएगा, वही लाइफ में आगे बढ़ भी पाएगा। पर वो लोगों की परवाह नहीं करते कि लोग कह क्या रहे हैं, उन्हें अपने काम से मतलब है, अपने रास्ते पे चलते हैं। जो भी उनका लक्ष्य है वो अच्छा भी हो सकता है, बुरा भी हो सकता है, पर उनमें ये क्वालिटी होती है कि अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ने की और किसी भी तरह से बढ़ने की, ज़्यादा दूसरों को सुनते नहीं है। <coughs> ये राहु है। केतु से अपोजिट हैं। केतु कहते हैं कि भाई काम करोगे, शादी करोगे, प्रधानमंत्री बनोगे, आईएएस बनोगे, बिजनेसमैन बनोगे, एंड एंड मरना है, फिर फिर उसके बाद क्या, फिर से वो लाइफ शुरू होती है। तो इस सब का चक्कर ही छोड़ो, ये सब का चक्कर ही छोड़ो। अगर इसका जो अंडा एंड जो है वो तो मोक्ष ही है जीवन के बाद, तो क्यों ना डायरेक्टली इस जीवन का यूज सीधा मोक्ष के लिए ही करा जाए, क्यों ना सीधा ऐसा ही पाथ अपना जाए जिसके थ्रू आप उस परम ज्ञान को, उस एनलाइटनमेंट को या उस ईश्वर को समझ पाएँ और इस सब मोह माया से सीधा ही निकल जाएं। तो केतु यू टर्न मारते हैं सीधा सब कुछ छोड़ के। तो ये भी बड़ा हिम्मत का काम है। वो ऐसा नहीं कि इस चीज़ से डर के कि भाई आ, काम में उनकी इच्छा नहीं है या फिर काम करना नहीं चाहते, काम चोर है, नहीं। केतु जब अच्छा है तो वो आदमी बड़ा इंटेलिजेंट और बहुत कुछ करने की कैपेसिटी रखता है, पर उसका ये नज़रिया होता है कि सब व्यर्थ है, तो वो अपनी सारी शक्ति उस तरफ लगाता है। इसीलिए से बहुत बड़े महान संत विवेकानंद हुए, बुद्धा हुए, उनके में केतु का बड़ा रोल है। तो और वो जो पाथ है वो अंदर की तरफ है, पर है बहुत आक्रामक। केतु राहु से भी आक्रामक हैं, बहुत तेज़ी से रिजल्ट देते हैं, कुंडली वगैरह में काम आते हैं। और वैसे भी अचानक जो घटनाएं होती हैं, हाथ कट जाना, बम फट जाना, टेररिस्ट हुए या फिर समाधि वगैरह में केतु का बड़ा रोल है। तो ये राहु केतु के बारे में थोड़ी सी जानकारी। अच्छा, हम बात कर चुके हैं कि राहु अचानक रिजल्ट देते हैं, उम्मीद जब आदमी को ना हो तब रिजल्ट देते हैं। कुछ लोगों की आपने लाइफ देखी होगी कि आपको लगा होगा कि भाई ये आदमी तो कुछ नहीं कर पाएगा, भाई ये तो मतलब मतलब कह सकते हैं पढ़ाई में भी कुछ खास नहीं किया, पढ़ाई में बहुत अच्छा नहीं था, और हो सकता है उसे कुछ ऐसा भी आपको लोग सोचेंगे इसका कुछ नहीं होगा, फिर अचानक से वो व्यक्ति इतना ऊपर उठ जाता है, तो वो राहु केतु का खेल होता है। या फिर लॉटरी निकल आती है किसी की, कुछ ऐसा जो नहीं सोचा हो अचानक से हो जाता है, वो सब राहु केतु होता है, अच्छा भी और बुरा भी।
एक्सीडेंट हो जाता है, आग लग जाती है, हाथ कट जाता है, तो वो भी दोनों ही चीज़ें हैं, सिर्फ बुरा नहीं है। तो वो सिर्फ बुरा समझ के अगर आप राहु केतु को देखते हैं तो वो गलत बात है। वो आधी पिक्चर है, आधी क्या चौथाई है, बहुत कुछ उनके अंदर अच्छा भी है, पर उस पर फोकस ज़्यादा जाता है क्योंकि वो थोड़ा डरावना है, और जब उस पर फोकस जाता है तो ऐसा लगता है कि सिर्फ ऐसा ही है, पर ऐसा है नहीं। तो आपके लिए जो राहु का गोचर हो रहा है वो वृषभ राशि में सप्तम भाव में हो रहा है। राहु का गोचर बहुत शुभ नहीं कहा गया है, शुभ कहा गया है सिर्फ तीसरे, छठे, दसवें, ग्यारहवें भाव में। पर इसका क्या अर्थ है भाई? इसका अर्थ ये नहीं है कि वो अशुभ हो गए, नहीं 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 नहीं, वो बहुत सारी अच्छी चीज़ें देने वाले हैं। क्या अच्छी चीज़ें देने वाले हैं? जिस भी घर से तीसरे, छठे, दसवें, ग्यारह में है उन सब का शुभ फल देंगे और दबा के देंगे, पर अचानक देंगे, कभी भी दे सकते हैं। अब 23 सितंबर से अप्रैल 2022, 11 अप्रैल 2022 तक कभी भी दे सकते हैं। जिस तरह से सूर्य सूर्य मंगल आते ही, गुरु शुक्र बीच में, शनि बाद में, बुध राहु कभी भी दे सकते हैं। तो बुध को तो बहुत जल्दी चलते हैं तो महीने में कभी भी दे दें तो इतना वो नहीं है। अब राहु का डेढ़ साल में कभी भी दे दें तो बड़ा थोड़ा सस्पेंस रहता है, कब देंगे भाई। इसी वजह से छदम ग्रह हैं, मायावी ग्रह हैं, ये सब है। तो किस किस घर के रिजल्ट अच्छा देंगे? तो अगर सप्तम में है तो सप्तम से जिन भावों से तीन, छः, दस, ग्यारह हैं उनका अच्छा रिजल्ट देंगे। अब जैसे पांचवा भाव है, पांचवें भाव से हम गिनते हैं एक, दो, तीन, तो मत पांचवें भाव से तीसरे हैं तो पांचवें भाव का शुभ रिजल्ट देंगे। दूसरा भाव है जो धन का भाव है, उससे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः छठे हैं तो धन भाव का अच्छा रिजल्ट देंगे। पांचवा भाव क्रिएटिविटी का था, संतान का था, उसका अच्छा रिजल्ट देंगे। दसम भाव से अगर हम गिने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, दसम है पद प्रतिष्ठा, प्रमोशन, ट्रांसफर, आपका जो कर्म स्थान है उसका पॉजिटिव रिजल्ट देंगे, बहुत अच्छी बात है। और नवम भाव से अगर गिने तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, और नवम भाव क्या है? भाग्य का, भाग्य भी साथ देगा, पद प्रतिष्ठा भी मिलेगी, प्रमोशन भी होगा, जॉब की तलाश में थे तो जॉब भी मिल सकता है तेईस के बाद, पर कब मिलेगा कुछ कह नहीं सकते आ, क्योंकि राहु है ही ऐसे ग्रह, पर होगा, ये संभावनाएं हैं कि होकर ही रहेगा। अगर राहु आपकी कुंडली में बीच के भी हुए तो अच्छे हुए तो फिर तो बहुत अच्छा भी हो सकता है। इसके अलावा बच्चे, अगर आप अगर आपके बच्चे हैं तो बच्चे एजुकेशन में अच्छा करेंगे, वो कहीं बाहर जा सकते हैं, उनको कोई नौकरी लग सकती है, वो कुछ ऐसा कर सकते हैं बहुत अच्छा जिसकी आपने उम्मीद ना की हो। अगर आप खुद स्टूडेंट हैं तो पढ़ाई आपकी अच्छी रहेगी, अच्छे मार्क आ सकते हैं, डिग्री आप कोई बड़ी डिग्री मिल सकती है आपको जो उम्मीद से ज़्यादा अच्छे मार्क्स आ सकते हैं कुछ विषयों में, या डिक्टेशन आ सकती है। इसके साथ साथ उच्च शिक्षा के लिए आप बाहर जा सकते हैं, अपने भारत में जा सकते हैं उच्च शिक्षा के लिए किसी अच्छे टेक्निकल कॉलेज में या किसी ऐसे स्कूल कॉलेज में जिस यूनिवर्सिटी में जिससे आपको आपको लगता नहीं था कि हाँ ऐसा भी हो सकता है, मैं भी उस स्कूल में पढ़ पाऊँगी या पढ़ पाऊँगा, वो हो सकता है। और प्रमोशन हो सकता है, आपका बॉस आपको किसी अच्छी जगह पर ट्रांसफ़र कर सकता है, ट्रांसफ़र हो सकता है पर वो आपके लिए लॉन्ग टर्म में अच्छा सिद्ध होगा क्योंकि दसम भाव से हैं, पंचम भाव से हैं तो गवर्नमेंट, अगर आप गवर्नमेंट जॉब में हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। क्रिएटिविटी में अगर आप एक्टर हैं, एक्ट्रेस हैं, आपका काम क्रिएटिविटी से जुड़ा हुआ है, शेयर सट्टे से आपको लाभ हो सकता है क्योंकि पंचम भाव है। टूर, टूरिज्म, फिलोसॉफी, इस सब के फील्ड में है तब भी आपके लिए गोचर अच्छा रहेगा। तो कितनी सारी अच्छी बातें हैं। दसम भाव भी पॉलिटिक्स का भी होता है, लोगों का होता है, फेम का होता है, तो फेम मिल सकती है किसी कारण से। और सबसे अच्छी बात है कि धन आएगा, धन तो आएगा भाई, पैसा आएगा, जॉब में तरक्की होगी और पै, पैसा आएगा और आप उसको जमा भी कर पाएंगे, मतलब बैंक में डाल पाएंगे अपने, आपका जो टोटल जो बैंक में है वो बढ़ेगा किसी ना किसी कारण से, तो बहुत अच्छी बात है। पर फिर बात आती है कि फिर इस भाई इसको नेगेटिव क्यों कहा गया इस गोचर में? सप्तम में नेगेटिव तो कहा गया है, तो क्यों कहा गया? अष्टम और बारहवें भाव का बुरा फल देंगे, अष्टम और बारहवें भाव का बुरा फल देंगे। और अष्टम का सबसे बुरा फल ये होता है कि भाई एक तो हेल्थ का ध्यान रखना है, अचानक से कोई दुर्घटना वगैरह अगर आपकी कुंडली में योग है तो, नहीं तो नहीं, उसका रिस्क है। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, हेल्थ है तो वेल्थ है, जान है तो जहान है, तो हेल्थ का थोड़ा ध्यान रखना है, खाने पीने का ध्यान रखना है, जब ड्राइविंग करें उस समय बहुत ध्यान रखना है अपना। खास करके ये बातें तब हैं जब आपकी कुंडली में इस तरह के योग हों, तब अगर कुंडली में अच्छी महादशा चल रही है, उम्र आपकी अच्छी है, तो ऐसा कुछ डरने की बात नहीं है। ठीक इसी तरह से बारहवां भाव दिखाता है पैसे का खर्चा आ जाना, अचानक से कोई खर्चा आ जाना, कुछ ऐसा एक्सपेंडिचर आ जाना, बाहर यात्रा करते वक्त सावधान रहना, विदेशियों से सावधान रहना। बाहर अगर विदेश में जाते हैं, अगर आप विदेश में हैं या फिर एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम करते हैं, वो बारे में घर का काम है तो थोड़ा ध्यान रखना है। अगर आप समाधि वगैरह योगा प्रैक्टिस करते हैं, समाधि प्रैक्टिस करते हैं, बारह घर से जेल में काम करते हैं, आ, किसी जेल में काम करते हैं, मंदिर में काम करते हैं, किसी ऐसे ट्रस्ट में काम करते हैं जो धार्मिक है, तो वहाँ थोड़ा ध्यान रखना है, कुछ नुकसान हो सकता है, इस तरह की संभावना है। आपके पिता के जो पिता हैं, मतलब आपके दादाजी हैं, उनकी हेल्थ थोड़ी नाजुक हो सकती है। वैसे भी राहु दादा को दिखाते हैं और केतु नाना को दिखाते हैं, इसी वजह से किसी के अष्टम भाव में अगर राहु राहु हो तो दादा के जो कुछ कर्म हैं वो उनके ऊपर होते हैं। इसी तरह पहले भाव में अगर राहु हो तो दादा ने जो कुछ कर्म किए हुए हैं उसका आपको कुछ भुगतान करना पड़ता है। केतु हो तो नाना के, <coughs> ये सब होता है। केतु पहले घर में हो तो नज़र भी जा काफ़ी लगती है व्यक्ति को।
तो ये है, हमने सबकी बात की। अच्छा, राहु की दृष्टियों की बात नहीं की अभी। राहु की दृष्टि देखिए, पांचवी दृष्टि पड़ेगी आपकी एक दो तीन चार पाँच ग्यारहवें भाव पर, सातवीं दृष्टि पड़ेगी लग्न पर और नौवीं दृष्टि पड़ेगी आपके तृतीय भाव पर। खुद राहु सप्तम में है तो शादी को दिखा रहे हैं, मुबारक हो जो लोग सिंगल हैं, शादी को दिखा रहे हैं, नए रिश्ते की शुरुआत को दिखा रहे हैं। आ, खास करके दूसरे विजातीय लोगों से, दूसरे धर्म से, फॉरेनर्स से यात्रा के दौरान। और अगर आपकी शादी हो चुकी है तो थोड़ा ध्यान रखना है, तब थोड़ी खटपट करा सकते हैं। वो भी किस बात को लेकर, फालतू की बात को लेकर जो है ही नहीं। ईगो बैटल्स होते हैं, तू सही या मैं सही, कौन सही है, क्या सही है, इससे मतलब नहीं कौन सही है, वो होता भी है ऐसा अक्सर, कौन सही है, तो इसको लेकर फालतू की बात को लेकर, छोटी की बात, बात का बतंगड़ बन जाना, इस तरह की संभावना यहाँ पर रहती है। बिजनेस को बढ़ाएंगे पर जो बिजनेस पार्टनर है आपका उससे मिसअंडरस्टैंडिंग करा सकते हैं राहु यहाँ पर। जो ग्यारहवें भाव पर जो दृष्टि है वो शुभ है, शुभ है एक तरह से, लाभ को बढ़ाएंगे, पैसे को बढ़ाएंगे, पर आपके बड़े भाई से, आपके जो सीनियर्स हैं उनसे, आपके जो दोस्त हैं उनसे थोड़ी दूरी ला सकते हैं। चूँकि रिश्ते पैसे से ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं तो इसलिए इसको ख़राब कहा गया है, और बड़ा भाई को तो पिता के समान माना गया है, तो आपके जो सीनियर्स हैं उनसे बना के रखिएगा। और किसी भी बात को इस तरह से सुलझाइएगा कि उनसे रिश्ते बने रहें, क्योंकि रिश्ते आगे काम आते हैं आपके। और जो तीसरे भाव पर दृष्टि है वो छोटे भाई पे, छोट मतलब एक तरह से सभी पड़ोसियों से, भाइयों से, जो आपके सहयोगी हैं एक तरह से, दायां हाथ बायां हाथ, क्योंकि उन्हीं के रास्ते आप आगे बढ़ते हैं। ऐसा लगता है कि आप अकेले बढ़ रहे हैं, पर दूसरों की दुआएं, दूसरों से रिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उनको बनाए रखिएगा। हालांकि गुरु की दृष्टि आ रही है सप्तम पर, तो आपके लिए अगर आप सिंगल हैं तो शादी के बड़े ज़बरदस्त योग बने हुए हैं। किसी प्रेमी से मुलाकात, प्रेमिका से मुलाकात और उससे शादी होने की मुलाकात नेक्स्ट डेढ़ साल में बहुत ज़्यादा है, खास करके एक साल में बहुत ज़्यादा है, क्योंकि गुरु भी रहेंगे और गुरु की सप्तम पर इस तरह की दृष्टि बहुत ही अच्छी बात है। शादी विवाह के योग बने हुए हैं ज़बरदस्त आपके लिए। और अगर शादी हो चुकी है तो थोड़ा सा खटपट राहु करा सकते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। उपाय क्या है? महाशक्तिशाली जादुई उपाय, ऐसे उपाय जो सब कुछ ठीक कर दें, वही सब लोग सुनना चाहते हैं कि कुछ इस तरह का हो कि सब ठीक हो जाए। तो कुछ उपाय मैं बताता हूँ, काम करते हैं और बाकी ईश्वर की इच्छा। ये यकीन मान लीजिए कोई ऐसा नहीं है जो ब्रह्मा का लिखा मिटा दे, जब तक ब्रह्मा खुद ना चाहें। तो एक तो यही है माता की पूजा, बहुत अच्छी पूजा है माता की पूजा। माँ काली की पूजा करें आप, सप्तमी को व्रत रखें, अष्टमी को व्रत करें, नवदुर्गे का व्रत रखें, माता को लौंग नारियल ये सब चढ़ाएं।
दुम दुर्गाय, ओम दुम दुर्गाय नमः का मतलब पाठ करें, और कह सकते हैं दुर्गा सप्तशती का पाठ करें, दुर्गा चालीसा का पाठ करें, बहुत अच्छा इसका रिजल्ट है राहु के लिए। इसके अलावा भगवान शिव, भगवान शिव की पूजा और भगवान श्री कृष्ण की पूजा भी, ओम क्लीम कृष्णाय नमः, ओम नमो नारायणाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, जो भी आपके करीब हो उस मंत्र का पाठ करने से भी राहु शांत भी होते हैं, राहु का रिजल्ट भी अच्छा आता है। भगवान सूर्य की पूजा, सूर्य तेज हैं, ज्ञान है, बुद्धि है, शिव और सूर्य और विष्णु में काफ़ी संबंध है, तो जब शिव सूर्य विष्णु किसी की भी आप पूजा करते हैं तो राहु कंट्रोल में रहते हैं, राहु अच्छे रहते हैं। इसके अलावा आ, कुछ ऐसी चीज़ें हैं, दान पुण्य कर्म, गरीबों को, जो गरीब लोग हैं, झाड़ू लगाने वाला, झाड़ू लगाने वाली, सड़क पे झाड़ू लगाने वाला, अलग लोग हैं आपसे, उनकी सहायता करना, दिल से सहायता करना, उनको कपड़े दे देना, उनको खाना खिला देना, भिखारियों को भोजन खिला देना, मन से दिल से उनकी अच्छाई के लिए कि भाई उनका कुछ अच्छा हो, तभी तभी रिजल्ट आएगा। कर्म तीन प्रकार के होते हैं, एक तो वाणी का, जो आप बोलते हैं तो अच्छा बोलें उनसे, फिजिकली अच्छा करें उनके लिए, मेंटली अच्छा सोचें उनके लिए, और भावना क्या है, भावना खुद लाभ प्राप्त करने की है, लाभ, लोभ, क्रोध, काम, क्रोध, लोभ, मोह, ईर्ष्या, अहंकार, ये तो पीछे नहीं है कहीं आपका जो आप कर रहे हैं उसके पीछे, या फिर उसके पीछे लोक लोक उपकार है, उसके पीछे उनका अच्छे करना का है, प्रेम है। अब अपोजिट लोभ, क्रोध, काम, क्रोध, लोभ, मोह, ईर्ष्या, दया है, अहंकार, आ, सभी में आप ईश्वर को देख पाते हैं, ये सब गुण हैं आपके, और तब आप ऐसा कर रहे हैं। भगवत गीता का पाठ कीजिए, उससे ये गुण अपने आप में आने लगेंगे। जैसे जैसे गीता आपके अंदर उतरेगी, ये गुण आप, ये जो गुण है आपके अंदर आएंगे, अब गुण आपसे बाहर जाएंगे। इसके अलावा सोने से पहले और उठने के बाद अच्छे मोटिवेशनल वीडियोस देखिए, पॉजिटिव वीडियोस देखिए। आ, अपना कोई जो लक्ष्य है, पहले तो वो लक्ष्य असली लक्ष्य होना चाहिए जो आप वास्तव में पाना चाहते हैं, जो दिल से निकला हो। ये नहीं कि वो इंजीनियर बना है तो मैं भी बनूंगा, उसमें क्या होगा, वो इंजीनियर बना है मुझे भी बनना है, पर जब किताब खोलेंगे तो नींद आ जाएगी, क्योंकि इंजीनियरिंग में तो इंटरेस्ट है नहीं, पोस्ट में इंटरेस्ट है। तो ऐसी चीज़ जिसके प्रोसेस में आपको इंटरेस्ट हो, फिर उसको इस तरह जुनून बनाना है, एक तरह का माहौल क्रिएट करना है, फिर एक प्लानिंग बनानी है, उसके तहत आपको वहाँ तक जाना है। बाकी ईश्वर आपको कहीं कुछ और बनना है तो वहाँ तक आपको पहुँचा देगा, पर आपका एक एटीट्यूड होना चाहिए, जिस तरह का आप व्यक्ति हैं, एक मेहनती और अपने लक्ष्य की तरफ खुश व्यक्ति जो पॉजिटिविटी को देखता हो, वो बनना, वो वो ज़्यादा ज़रूरी है। बाकी लक्ष्य तक तो ईश्वर ले ही जाएगा, राह पकड़ के ले जाएगा। यकीन मानिए कि जो होनी होती है बहुत बलवान होती है। पर आपको ईश्वर पर भरोसा रखना है, अच्छे कर्म करते रहना है, मेहनत करते रहना है।
कोई जादू वाला ऐसा उपाय नहीं है, यही उपाय है, यकीन मानिए इस बात का। तो अच्छा, इस इस यात्रा में राहु तीन नक्षत्रों से गुजरेंगे, तीन नक्षत्रों से गुजरेंगे। फिलहाल सितंबर से लेकर, मतलब कि 23 सितंबर से लेकर आपके जनवरी तक, जनवरी तक वो मृगशिरा मंगल के नक्षत्र में रहेंगे। जनवरी 2021 से लेकर सितंबर 2021 तक चंद्रमा के रोहिणी नक्षत्र में रहेंगे, जिसकी डायटी, जिसके देवता सोम है, चंद्रमा है, खुद चंद्रमा है, पूर्णिमा के चंद्रमा है। और ये जो नक्षत्र है माता पार्वती की शिव के लिए खोज को दिखाता है, सर्च का नक्षत्र है, यात्रा का नक्षत्र है। उसके बाद जो राहु हैं वो सितंबर से लेकर, सितंबर 2021 से लेकर अप्रैल, करीब 11 अप्रैल 2022 तक कृतिका नक्षत्र में रहेंगे, जिसकी डायटी, जिसके देवता अग्नि है, सूर्य हैं, जो कि इंडिविजुअलिटी को दिखाता है, उच्च पद को दिखाता है, योद्धा को दिखाता है, भगवान कार्तिकेय से जुड़ा हुआ नक्षत्र है। तो एक तरह से कह सकते हैं इन नक्षत्रों का भी रिजल्ट देंगे, ये नहीं कि इनका देंगे। क्योंकि चंद्रमा की राशि आपके भाग्य भाव में है, सूर्य की राशि आपके पराक्रम के भाव में है, कर्म के भाव में है, पोस्ट के भाव में है, और मंगल आपके लग्न के स्वामी हैं। तो एक तरह से बहुत अच्छा फल आपके लिए आएगा इन चीज़ों का। सिर्फ जो ध्यान रखना है वही है, थोड़ा हेल्थ का ध्यान रखना है, यात्रा करते वक्त ध्यान रखना है, और सास ससुर से थोड़ा व्यवहार अच्छी तरह करें, उसमें थोड़ा गड़बड़ हो सकती है और कोई खर्चा आ सकता है, तो उसके लिए जो उपाय किए हैं उनका करें। अगर आप ये सब करते हैं तो मुझे पूर्ण विश्वास है मिनिमम ट्रांजिट के, राहु के ट्रांजिट की वजह से तो आपका कुछ बाल भी बांका होगा नहीं, सब अच्छा ही अच्छा होगा। अब इसके अलावा कुंडली मैटर करती है, आपकी क्या दशा चल रही है, क्या महादशा चल रही है। कई बार लोग समझते हैं राहु मेरा कुछ कर रहा है, पता लग रहा है शनि महाराज गुरु महाराज ही कर रहे हैं, जिसको हम अच्छा मानते हैं, वो इतनी बुरी पोजीशन में है। और उसमें रेमेडी क्या है, आप फिर ये कहेंगे आप ज्योतिषी के पास जाएंगे तो एकदम सब कुछ ठीक हो जाएगा, ऐसा भी कुछ नहीं होगा। वो ज्योतिषी आपको बताएंगे ये ये करना है, ये मंत्र का जाप करना है, ये पाठ करना है, उसको करते रहना होगा, फिर करते रहना होगा और करते रहना होगा, तब जाकर ईश्वर ने चाहा तो कुछ चीज़ें ठीक होंगी। और कुछ प्रैक्टिकल बातें बताएगा कि ये मत करना, ये करना, ये करना, कर्म में सुधार बताएगा, उनको भी आप करते रहेंगे और जीवन में लाएंगे तब जाके कुछ होगा। तो ये बात समझने की है कि ज्योतिष एक विद्या है, विज्ञान है, जादू नहीं है।
तो इसी के साथ मुझे लगता है आपको पसंद आया होगा ये राहु केतु का महापरिवर्तन का रिजल्ट, रेमेडी वगैरह सब आपको अच्छा लगा हो और आपको पसंद आया हो तो शेयर कीजिएगा ताकि दूसरे लोग भी देख पाएँ। लाइक कीजिएगा और घंटी वाला जो बटन है उसको दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके जब आगे वाले वीडियो में डालूंगा। मैंने डिस्क्रिप्शन में अपना लिंक दिया है इंस्टाग्राम का, फेसबुक का, ट्विटर का। आपका सपोर्ट बहुत मायने रखता है, तो प्लीज़ फॉलो फॉलो कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।